मेरी वीडियो डायरेक्ट पाने के लिए सब्सक्राइब ऑप्शन पर क्लिक करें और मेरे साथ अपडेट रहने के लिए बेल आइकन पर क्लिक करें। बहुत बहुत स्वागत है दोस्तों आप सबका मेरे चैनल पे और अल्फाबेटिक सीरीज में आज एक बार फिर आप सबका स्वागत है। नए मेहमानों से निवेदन करना चाहूंगा, अगर आप इस चैनल को देख रहे हैं तो प्लीज बिना सब्सक्राइब कर, करें ना जाएं, क्योंकि आपके सब्सक्रिप्शन से ही मुझे हिम्मत मिलती है नए नए वीडियोस बनाने की। तो दोस्तों शुरू करते हैं आज का हमारा लेटर G। तो आज हम इस G के बारे में जानेंगे दोस्तों, क्या G की क्वालिटीज है, क्या इसकी लव लाइफ है और क्या इसका फ्यूचर होगा या किस प्रकार की ये जिंदगी अपने जीवन में जीना पसंद करता है। तो दोस्तों सबसे पहले पॉइंट पे मैं बात करता हूं इनके स्वभाव के बारे में। तो दोस्तों स्वभाव की क्या खासियत लेकर के ये पैदा होते हैं या क्या खास बात इनके स्वभाव में हो जाती है तो वो आज आपको पता चलेगा। हालांकि मैं ये क्लियर कर दूं, G से कई बार हम लोग कंफ्यूजन भी हो जाते हैं कि हिंदी में इसका एक्चुअल में क्या नाम होगा। तो दोस्तों ये नाम जो है गए हिंदी का, जिससे कि अपन गोविंद, गौरव और गोपाल और इस तरह के और जो भी नाम आपको नजर आते हैं अपने अड़ोस पड़ोस में, घनश्याम, ये घ जो नाम होता है दोस्तों ये भी इसी के अंदर शामिल होता है, क्योंकि G और एच मिलकर के घनश्याम। तो कई बार मेरे को ये कमेंट्स भी आए हैं आप लोगों के कि जब एच लगाओ, जैसे कि बी तो ब हो जाता है और बी एच जो है भ हो जाता है, तो क्या ये दोनों की सेम रहेगी? तो दोस्तों हम जो बात कर रहे हैं इंग्लिश लेटर की, उसके अंदर ये और ये दोनों और G और जी एच दोनों बराबर रहेंगे। तो दोस्तों आइए जल्दी से जानते हैं स्वभाव के बारे में। तो मूल रूप से इन लोगों की एक बहुत बड़ी बात देखा गई है, छल कपट इनके जीवन से कोसों दूर है और ये इसके बिल्कुल पास भी नहीं फटकते हैं। अपवाद हर जगह पे होते हैं, ऐसा नहीं है कि सारे G वाले ऐसे होंगे, मगर दोस्तों मेरी जो यहाँ जानकारी होती है लगभग 80 टू 95% तक लोगों के बारे में होती है। 5% लोगों की हम कभी भी कमिटमेंट नहीं कर सकते, क्योंकि अपवाद दुनिया में हर जगह पे आपको मिलेगा। तो अगर कोई छोटी मोटी इसके अंदर कमी रहती भी है तो वो उसका हो सकता है कोई कुंडली या हस्तरेखा या इस तरह का उसके अंदर पॉइंट्स कहीं ना कहीं शामिल नहीं होगा, इसलिए हो सकता है। अदरवाइज यहाँ जो जानकारी देते हैं हम एक सब लोगों के लिए जो सुटेबल होती है वो देते हैं। तो दोस्तों स्वभाव इस तरह का होता है कि इनका दिल इतना साफ होता है कि इसकी वजह से इनको कई बार दिक्कतें पेश हो जाती है, इनके सामने आ जाती है। हालांकि खुद ये छल कपट से दूर है, लेकिन दुनिया में तो कई लोग ऐसे हैं जो छल कपट करके इनके साथ में प्रॉब्लम खड़ी कर देते हैं।
इसी वजह से कहीं ना कहीं ये लोगों की साजिशों का शिकार हो जाते हैं। इसके अंदर आप मान सकते हैं जैसे किसी ने पैसे ले लिए, भोलेपन में आके इन्होंने दे दिए और जब मांगने का समय आया तो उन्होंने अपनी तरफ से मना कर दिया या फिर लड़ाई झगड़े करने लगे। ये दिक्कतें हो सकती है। और इसके अलावा ये इस सबके होने के बावजूद बहुत ही गुड क्वालिटीज इनके अंदर है, वो है कि ये अपनी गलती दोहराते नहीं है। इन गलतियों से ये सबक लेते हैं, इसी को ये जीवन मानते हैं कि आगे हमें इस चीज से कभी भी निराश नहीं होना है, जो हो गया सो हो गया, आगे बढ़ो और अपनी इन गलतियों को सुधारते रहो और ये वाली गलतियां कभी मत करो। ऐसा इनका स्वभाव होता है। इसलिए आपको हमेशा अपने जीवन के अंदर ये पॉजिटिव और हमेशा आशावादी और हमेशा निरंतर अपने तरक्की करते हुए मिलेंगे। आगे बढ़ने वाले लोग ये अपने जीवन के अंदर होते हैं। इनकी एक खास बात और बता दूं, इनको गुस्सा बहुत कम आता है, लेकिन अगर आ जाए तो सामने वाले की खैर नहीं। इतना जबरदस्त इनका अंदर ही अंदर गुस्से को पालने की क्षमता होती है। बस एक बार उसको अगर गलती से बाहर आ गया तो सामने वाला बहुत ज्यादा परेशानी में आ सकता है। सेकंड नंबर की मैं बात करता हूं करियर। दोस्तों इनका करियर किस प्रकार इंपॉर्टेंट है या किस प्रकार ये लेकर के रहते हैं, तो इसमें थोड़ा सा निराशा रहती है। ये काफी परेशान रहते हैं क्योंकि स्थायी जॉब या स्थायी धंधा या स्थायी नौकरी इस प्रकार इनको मिलने में कहीं ना कहीं थोड़ी सी परेशानी आती है। हालांकि ऐसा नहीं कहूंगा मैं कि मिलती ही नहीं है इनको या वो चलता ही नहीं है। एक बार ये लेकिन जब अपने काम के प्रति स्थिर हो जाते हैं तो उसके बाद में जीवन में नैया पार लग जाती है और बहुत आसानी से अपना काम चला इजीली चला लेते हैं। हालांकि इसके लिए इनको बहुत मेहनत करनी पड़ती है और बहुत मेहनत के बाद ही इनको अपना रास्ता मिलता है। लेकिन चूंकि एक स्वभाव इनका होता है कि एक बार में ये कई काम करना चाहते हैं, यानी एक बार में ये कई नावों पर पैर रख करके चलने की कोशिश करते हैं, जिसकी वजह से कहीं ना कहीं जीवन में अनस्टेबिलिटी आ जाती है या थोड़ा सा ये परेशान हो जाते हैं कि क्या होगा अब लाइफ में। और एक सवाल ये इनकी जिंदगी में ज्यादातर चलता है कि क्या करें और क्या ना करें। तो दोस्तों इसके बीच में ये जो उधेड़बुन है ये थोड़ी सी दिक्कत इनकी जिंदगी में होती है। और अपने कार्य क्षेत्र के अंदर दोस्तों इनका जो स्वभाव है वही इनको आगे लेकर के जाता है और वही इनको सबसे ज्यादा डेवलप करवाता है। ये इतने शार्प माइंडेड होते हैं कि किसी भी काम की पहले पूर्ण योजना बनाते हैं और उसके बाद ही उसको क्रियान्वित करते हैं, यानी कि एक प्री प्लान को पूर्ण रूप से पोस्ट प्लान में बदल करके उस प्रोजेक्ट को कंप्लीट करते हैं, तब जाके इनको सफलता मिलती है। और इसी तरह का फंडा अपने जीवन के अंदर ये बनाए रखते हैं।
सी पॉइंट की मैं बात करता हूँ या तीसरे पॉइंट की मैं बात करता हूँ तो दोस्तों वो है इनके प्यार के बारे में। ये प्यार का दोस्तों क्या फंडा है इनके साथ में बहुत ही जबरदस्त है। ये आपको लकी भी दिखेंगे और अनलकी भी दिखेंगे। ये अनलकी और लकी कैसे है वो मैं आपको थोड़ा सा एक उदाहरण से समझा देता हूँ। दोस्तों जब ये अपने प्यार को ढूँढने निकलते हैं तो इनको वो प्यार मिलता नहीं, ये हो जाते हैं अनलकी। लेकिन बैठे बिठाए घर बैठे आगे होकर के इनके पास में इनका प्यार खुद चल के आता है तो ये हो जाते हैं लकी। ऐसा इनके साथ में अक्सर चलता रहता है। ये प्यार सच्चा होता है और ये जो प्यार करते हैं बहुत सच्चा प्यार करते हैं, लेकिन मंजिल तक वो कई बार नहीं पहुँचता है। यानी आप एक सिंपल सी बात बता दूँ, अगर ये खुद करने जाएँगे कुछ काम तो ये अनलकी साबित हो जाएँगे, और अगर इनके पास चल के आएगा तो इनको अपने आप ही लकी साबित हो जाएँगे। यानी दोनों कंडीशंस इनके साथ में चलती रहती है। हालाँकि अगर किसी में एक्स्ट्रा क्वालिटीज है तो वो इंसान इनमें से जो चाहे वो कर सकता है, बल्कि दुनिया में किसी भी फील्ड में वो कर सकता है। यानी मेरा वीडियो सुनने के बाद कई लोग कहेंगे कि नहीं सर मैंने तो प्यार किया, लव मैरिज करी, ये किया वो किया। अरे भाई आपने किया, बहुत खुशी की बात है, कहीं ना कहीं आप में कुछ एक्स्ट्रा टैलेंट है इसलिए वो आप सब कर पाए, सबके बस में नहीं होता है। और मजे की बात, इनमें आत्मविश्वास बहुत कूट कूट के भरा होता है अपने प्यार को पाने के लिए और उसके साथ में निभाने के लिए। इन्हें अपना प्यार कभी भी ढूंढना नहीं पड़ता है, इनका प्यार इनकी तरफ खुद आकर्षित होता है। ये बहुत बढ़िया क्वालिटीज इनके अंदर है। आइए जल्दी से इनके गुणों के बारे में जान लेते हैं, किस प्रकार के गुण इनके अंदर होते हैं। तो पहले नंबर के गुण की मैं बात करता हूं, वो है इनके तो दोस्त ज़्यादा नहीं होते हैं। हालाँकि ऐसा नहीं है कि सबके नहीं होते हैं, दोस्त कम ही मिलेंगे आपको इनके, लेकिन जो कुछ खास दोस्त रखते हैं वो बहुत ही ज़्यादा इनके सच्चे दोस्त होते हैं और शांत प्रिय किस्म के ये लोग देखे जाते हैं, किसी को परेशान नहीं करेंगे हालाँकि, और, और कोई इनको तंग करने की कोशिश करता है तो फिर उस समय पे ये अपना आपा खो देते हैं। इनको कम बोलना बहुत पसंद होता है, मतलब ज़्यादा लफड़ चप्पर या फालतू की बेजामारी किसी से करते नहीं है और अपने दिमाग के अंदर हमेशा कुछ न कुछ पॉइंट पे ये डिस्कशन चलता रहेगा, यानी कहीं ना कहीं इनके विचार जो हैं वो बहुत चलते रहते हैं। ये एक सबसे बड़ी क्वालिटी इनमें है। दूसरे नंबर के गुण की मैं बात करता हूं तो दोस्तों इनके अंदर संयम और आत्मविश्वास बहुत जबरदस्त कूट कूट के भरा होता है। उसकी वजह से लोग इनको फॉलो करते हैं, इनकी बातों को सुनते हैं, इनकी इनके बताए मार्गों पे चलते हैं। इनके जो बात करने का और इनकी जो आवाज होती है ये लोगों को बहुत ज्यादा अट्रैक्टिव करती है। इसकी वजह से ये लोगों के अंदर फेमस रहते हैं और अपने फॉलोअर्स बढ़ाते रहते हैं, यानी इनके फॉलोअर्स अपने आप बढ़ते रहते हैं, इनको इनके मार्गों पे चलने के लिए लोग तैयार रहते हैं।
तीसरे नंबर की क्वालिटी की मैं बात करता हूं इनमें, तो दोस्तों इनके पर्सनैलिटी में बहुत ही जोरदार क्वालिटी होती है कि इनके जो दुश्मन होते हैं वो भी इनकी तरफ खींचे चले जाते हैं, यानी इनसे ज़्यादा कोई दुश्मनी भी नहीं कर पाता है और वो अपनी दुश्मनी भुलाकर इनसे दोस्ती कर लेते हैं और जिंदगी में हमेशा नएपन व सादगी के साथ में जिंदगी जीना पसंद करते हैं। इस प्रकार से जो जिंदगी ये जीते हैं उसमें ये हमेशा अपने नियम कायदे के अनुसार चलेंगे, जिससे किसी को तकलीफ ना हो और मजे से जिंदगी जीते रहें। फोर्थ नंबर के पॉइंट की मैं बात करता हूं तो दोस्तों ईमानदारी जो है वो इनका सबसे बड़ा गुण होता है और इसी नेचर की वजह से ये मान सम्मान प्राप्त करते हैं। और बातों को छिपाने की एक विशेष कला इनके अंदर होती है, जिसकी वजह से कहीं ना कहीं इनके अंदर थोड़ी सी डरपोकता भी दिखाई देती है। कई बार ये लोग डरपोक किस्म के भी देखे गए हैं। जो भी बात होती है हालांकि उसको सीधे बोल देते हैं, लेकिन अपने सिद्धांत पर जीना पसंद करते हैं। ये इनकी एक बड़ी क्वालिटी है। इसी के साथ में ये खास उपलब्धि अपने जीवन के अंदर प्राप्त करते हैं और बौद्धिक स्तर जो होता है यानी कि वो इनका बहुत काफी ऊंचा रहता है। तो दोस्तों ये जो टॉपिक्स हैं इतने जोरदार इनके साथ में रहते हैं कि इसकी वजह से इनकी लाइफ बड़ी शानदार रहती है। तो ये थी आज की जानकारी, मिलते हैं अच्छे टॉपिक के साथ। Thank you, bye.